नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे railway NTPC के एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में हम बात करेंगे, रॉ स्कोर के भी बारे में बात करेंगे, सेफ रॉ स्कोर के बारे में और Normalization में आपको कितना नंबर बढ़ सकता है इसके बारे में भी हम डिटेल में चर्चा करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास एसएससी सीजीएल का डिटेल मार्कशीट है, जहाँ पे आपको रॉ स्कोर भी दिया गया और नॉर्मलाइज स्कोर भी दिया गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं यो ये जो सीजीएल का एग्जाम था लगभग एक महीने चला था, ठीक है। यहाँ पे एनटीपीसी का हम डिटेल में बात करेंगे, ठीक है ना। तो ये जो सीजीएल का एग्जाम चला था वो एक महीने चला था और एक महीने में देख सकते हैं Normalization में कितना फ़ायदा हुआ, ये हम रॉ स्कोर से समझेंगे, ठीक है। आपको कितना फ़ायदा हो सकता है एनटीपीसी में, क्योंकि दोनों एग्जाम कौन लेता है, टीसीएस लेता है। काफ़ी बच्चे बोलेंगे कि ये अलग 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 लेवल का एग्जाम है और रेलवे अलग लेवल का एग्जाम है, तो Normalization में एक ही जैसा फार्मूला अप्लाई होता है, ठीक है। और दोनों का जो एग्ज़ाम लेता है वो टीसीएस लेता है, तो कहीं ना कहीं आपका Normalization का जो मार्क्स होगा इस एग्ज़ाम से ज़रूर रिलेट करने वाला है, ठीक है ना। तो आप लोग इस वीडियो का अंत तक देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। चलिए देखते हैं। तो टीसीएस ने सीजीएल का भी एग्जाम लिया था, मार्कशीट भी रिलीज कर दिया और यहाँ पे Normalization में बच्चों को काफ़ी फ़ायदा हुआ है। किसी बच्चे का छः नंबर इंक्रीज हुआ है, किसी बच्चे का दस नंबर इंक्रीज हुआ है, किसी बच्चे का बीस इक्कीस नंबर तक भी इंक्रीज हुआ है प्रीलिम्स के प्रीलिम्स के एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ आप लोग को Normalization में मार्क्स मिलेगा, डिपेंड करता है कि आपका शिफ्ट कैसा है। अगर मान लीजिए कि आपका जो एवरेज शिफ्ट है वो कितना नंबर है, एवरेज शिफ्ट में मान लीजिए कि पचास नंबर आ रहा है, मतलब पचास नंबर एवरेज शिफ्ट में आ रहा है। ऐसा शिफ्ट है जहाँ पे ये सबसे ज़्यादा है। मान लीजिए एवरेज जो शिफ्ट निकाला गया उसमें पचास नंबर वाला शिफ्ट क्या हो गया ना, वो सबसे ज़्यादा है, इतना और किसी का नहीं आया है, तो इसी को बेस शिफ्ट मान लिया जाएगा। और मान लीजिए किसी शिफ्ट में तीस नंबर आ रहा, आ रहा है तो उसको पचास तक ले जाना होगा, ठीक है ना। तो पचास तक ले जाने के लिए Normalization किया जाएगा, तो वहाँ पे आपको नंबर इंक्रीज हो सकते हैं, ठीक है। तो एक शिफ्ट आपका बेस शिफ्ट हो जाएगा। अगर आपका बेस शिफ्ट में एग्जाम पर गया तो आपका एक भी नंबर इंक्रीज नहीं होने वाला है, ठीक है ना। तो एक बेस शिफ्ट मान लिया जाएगा, उसी के आधार पे आपको क्या किया जाएगा, Normalization में नंबर दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 2020 का अभी नया एग्जाम हुआ उसी का था। यहाँ पे मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी डिटेल है उसको हाइड कर दिया है। और यहाँ पे देखिए चार बारह दो हज़ार इक्कीस का ही ये मार्कशीट है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि इस बच्चे का कितना आया, 78.5 आया, ठीक है, 78.5 आया, मान लीजिए 79 आया। और यहाँ पे उसे कितना मिल गया, सेवेंटी नाइन्टी नाइन मिल गया, मतलब प्लस बीस नंबर एक्स्ट्रा मिल गया। तो ये क्या हो गया, Normalization का फ़ायदा हो गया, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि बीस बीस नंबर तक है जो एग्जाम केवल वह एक मंथ चले, तो देख सकते हैं कि एक मंथ चले तो बीस बीस नंबर तक आपका इंक्रीज हो गया। इससे पहले वाले शिफ्ट का एक बच्चे का मैंने देखा था तो वहाँ पे नंबर केवल छः नंबर इंक्रीज हुआ था। तो हाँ, कहीं ना कहीं आपको नंबर मिलेंगे Normalization में, अच्छे से नंबर मिलेंगे, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। बीस नंबर, दस बारह नंबर तो मुझे लगता है कि मिल जाना चाहिए।
क्योंकि लास्ट ईयर जब मैंने भी एग्ज़ाम दिया था तो मुझे भी बारह नंबर मिला था और मेरा जो एग्ज़ाम था वो पहले एग्ज़ाम था। तो डिपेंड करता है कि आपका बेस शिफ्ट नहीं होना चाहिए। अगर बेस शिफ्ट होगा तो आपको Normalization में मार्क्स कम मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ देखिएगा Normalization में Normalization में मान लीजिए किसी का मार्क्स घटेगा भी तो एक दो नंबर घटेगा, उससे ज़्यादा नहीं घटेगा। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो हम ये कट ऑफ के बारे में बात करते हैं तो मुझे लगता है यूआर कैटेगरी का हाईएस्ट जोन जहाँ पे इलाहाबाद जैसे जोन हो जाएंगे वहाँ पे साठ जा सकता है। अगर आपका एवरेज जोन होगा तो पचपन जाएगा और सिलीगुड़ी हो गया, मालदा हो गया, ऐसे जोन में पचास नंबर देखने को मिलेगा। हो सकता है बेंगलोर या साउथ में किसी जोन में पचास बावन के आसपास ही कट ऑफ आपको देखने को मिले। और ये मैं बता रहा हूँ अभी आपको रॉ स्कोर बता रहा हूँ, ठीक है। इतना अगर आपका आ रहा है तो आप बिल्कुल सेफ होने वाले हैं। और उसके बाद ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से अगर आपने फिल किया है तो मुझे लगता है पचास से ज़्यादा किसी भी जोन में नहीं जाने वाला, पचास से कम होगा, पचास से ज़्यादा नहीं होगा। और नॉर्मलाइज कटऑफ भी पचपन छप्पन के बीच ही में रहेगा ई डब्ल्यू एस का, बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा। ई डब्ल्यू एस बहुत कम जाने वाला है, पैंतालीस पचास भी जाने वाला है। अगर आपका पैंतालीस नंबर भी आ रहा है तो ई डब्ल्यू से आप फाइट कर सकते हैं, मुझे लगता है। उसके बाद अगर हम बात करें ओबीसी के बारे में तो ओबीसी का कट ऑफ मुझे जहाँ तक लगता है कि जहाँ हाई देखने को मिलेगा वहाँ पचपन मान लीजिए, जहाँ लो देखने को मिलेगा वहाँ पे मान लीजिए पचास नंबर, और यहाँ पे जहाँ पे एवरेज होगा वहाँ पैंतालीस नंबर भी, पैंतालीस नहीं पचास तक ही रहेगा, ठीक है ना। ये पचास तक और पचपन तक ही रहेगा। एससी और एससी का मान ले तो एससी में अगर पैंतालीस प्लस आ रहा है तो आप बिल्कुल सेफ होंगे। और अगर एसटी के बारे में बात करें तो एसटी भी मुझे लगता है कि बयालीस प्लस आ रहा है, चालीस बयालीस भी आ रहा है, तो मुझे लगता है कि बिल्कुल सेफ है आप, ठीक है। इससे भी कम जाने का उम्मीद है। और नॉर्मल नॉर्मलाइज होके आपको जो फ़ायदा होगा वो Normalization में आप लोग को मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है। जिनके अभी पचपन आ रहे हैं वो हो सकता है कि सत्तर तक भी पहुंच सकते हैं आफ्टर Normalization. तो डिपेंड करता है कि आपका लक कितना साथ देता है, क्योंकि अब यहाँ पे क्या है Normalization के ऊपर डिपेंड होने वाला है। और आपका जो एग्ज़ाम है वो कौन से शिफ्ट में है, हार्ड शिफ्ट में है या आसान शिफ्ट में है या एवरेज शिफ्ट में है। तो एवरेज शिफ्ट में होगा तो उतना ज़्यादा नंबर नहीं मिलेगा। अगर मान लीजिए हार्ड शिफ्ट में होगा तो बीस प्लस नंबर मिल सकता है आपको, बीस से चौबीस तक नंबर मिल सकता है आपको, ठीक है ना। ये तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं।